सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 23 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सेवन्थ की worksheet है, विषय है गणित, तिथि है बच्चों 15 DECEMBER 2020। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों ठोस आकारों का चित्रण। अपनी पुस्तक को किसी मेज या ज़मीन पर रखिए, इसके चारों तरफ रेखा कीजिए। क्या आप इस रेखाओं से गिरी बंद आकृति को उठा सकते हैं? इस आकृति की विमाएँ कितनी हैं? हाँ, इस आकृति की केवल लंबाई व चौड़ाई है, इसकी कोई मोटाई या ऊंचाई या गहराई नहीं है, इसलिए आप इसे नहीं उठा सकते। इस प्रकार की आकृतियों को द्विविमीय आकृति 2D कहते हैं। क्या आपको निम्न द्विविमीय आकृतियाँ 2D के नाम याद हैं? तो देखिए बच्चों, ये पूछा है, ठीक है, तो हम इसका नाम लिख देंगे। ये क्या है? ये आयत है, ठीक है, ये आयत है पूरा, है ना। ये देखिए इस टाइप से जो बनता है, ये क्या है? ये आयत है। अब ऐसे ही ये क्या है? ये है सर्कल जो होता है, ये वृत्त। ये क्या है? ये त्रिभुज है, हमने यहाँ लिख दिया। ये क्या है बच्चों? ये चतुर्भुज है। और ये क्या है? ये वर्ग है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब आगे देखते हैं, क्या आप अपनी पुस्तक को उठा सकते हैं? ज़रा सोचिए क्यों। आप कुछ वस्तुओं जैसे अलमारी, ice cream, cone, pipe, ball, ludo का पासा आदि को ध्यान में लाइए। आपने देखा होगा कि इन वस्तुओं में लंबाई और चौड़ाई के अतिरिक्त कुछ मोटाई या ऊंचाई या गहराई भी होती है। ऐसी आकृतियों को त्रिविमीय आकृति मतलब 3D कहते हैं। आइए कुछ त्रिविमीय आकृतियों के नाम याद कर लिखें। तो देखिए बच्चों, ये क्या है? हमने यहाँ पर लिख दिया ये बेलन है, ठीक है। ये क्या है? ये घन हो गया। ये क्या है? ये घनाभ हो गया। ये क्या है? ये शंकु हो गया, ठीक है, इसे शंकु बोलते हैं। अब आगे देख लेते हैं हम। देखिए अब इसमें एक घन का बता रखा है, ये तो क्या है? ये शीर्ष है। ये क्या है? ये किनारा है। और ये क्या है? ये फलक है, ठीक है, ये फलक हो गए। तो ठोस आकृतियों के भाग बताए हुए हैं। फलक कहते हैं हम किसी ठोस आकृति के सपाट पृष्ठ को, ठीक है, किसी ठोस आकृति के सपाट पृष्ठ उसके फलक कहलाते हैं। जैसे ये सपाट है, ये पृष्ठ, ये क्या कहलाते हैं? फलक। शीर्ष कहते हैं बच्चों किसी ठोस आकृति के कोने उसके शीर्ष कहलाते हैं। देखिए ये कोने हो गए इसके, ये क्या कहलाते हैं? शीर्ष कहलाते हैं। ठीक है, अब किसी ठोस आकृति के ढांचे की रेखाखंड या कोर उसके किनारे कहलाते हैं। तो देखिए ये जो है, ये देखिए ये क्या है, ये उसके किनारे हो गए। ठीक है, अब जाल, जाल क्या होता है? जाल एक वह आकृति है जो किसी ठोस आकृति को खेलने पर प्राप्त होती है। अपने आसपास की ठोस आकृतियों को ऊपर दी गई ठोस आकृतियों के चित्रों को देखकर निम्न सारणी को पूरा कीजिए। तो बच्चों ये हमने सारणी पूरी कर दी है क्योंकि इसमें ठोस आकृति के नाम बता रखे हैं, फलक, किनारे, शीर्ष। ठीक है, तो घनाभ में कितने फलक होते हैं? हमने लिख दिए छः। किनारे कितने होते हैं? बारह। और शीर्ष कितने होते हैं? आठ। अब बेलन के पूछें, बेलन में फलक कितने होते हैं? तीन, किनारे दो और शीर्ष जीरो, कोई नहीं होता किनारा। अब शंकु में पूछें, शंकु में फलक होते हैं दो, किनारे एक और शीर्ष एक। घन में कितने फलक होते हैं? छः, किनारे बारह और शीर्ष आठ होते हैं। ठीक है बच्चों, अब इधर देखते हैं। ज़रा सोचिए, जब आप किसी गत्ते के डिब्बे जैसे फ्रूटी या दवाई का डिब्बा को खींचते हैं तो आपको कैसे आकृति मिलती है, और जब हम इस गत्ते के डिब्बे को सपाट करके लिटा देते हैं तो हमें इसका जाल प्राप्त होता है। तो ये क्वेश्चन है बच्चों, निम्न जालों का उनकी सही ठोस आकृति के साथ मिलान कीजिए। ठीक है, तो देखिए बच्चों, इसका मिलान किया हमने इससे, ठीक है, इसको मिलान कर देंगे हम इससे, थर्ड से। ये हो गया फर्स्ट और ए भी लिख सकते हैं आप, ये हो गया सेकंड, इसे बी भी लिख सकते हैं, इसको मिलान करेंगे इससे, ठीक है, ये हो गया थर्ड, इसे सी भी लिख सकते हैं, सी लिख देंगे। और इसे हमने कहाँ मिलान किया इससे, तो ये क्या हो गया फोर्थ, इसे डी भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.